आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे होंगे और आपको बता दूं कि जब भी ईमानदार पत्रकारों की बात होती है, कर्तव्यनिष्ठ पत्रकारों की बात होती है, तो हम लोग रामनाथ गोयनका के बारे में जरूर पढ़ते हैं, जरूर सुनते हैं। और आपको बता दूं, यही वो व्यक्ति हैं, यही वो शख्स है जिसने इंदिरा गांधी की नाक में दम करके रख दिया था और अपना जो पत्रकारिता का एक तरह से धर्म होता था उसे निभाया था। आज के समय की मीडिया को देख लीजिए आप लोग, एक पत्रकार का धर्म होना चाहिए कि आम मानस की जो समस्याएं हैं उन्हें सरकार तक पहुंचाना, ना कि सरकारों की गुलामी करना और सरकार से हमेशा सवाल पूछते रहना। यही काम होता है मीडिया का। और मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है। लेकिन आज आप देखिए वो उस चौथे स्तंभ का क्या हाल है, हमारी मीडिया, हमारे देश की मीडिया का क्या हाल है, आप सभी लोग मुझे लगता है कि बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं। और आजकल आप देखते होंगे कि जो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आता है, जो आप देखते हैं सूचकांक आता है ना मीडिया से संबंधित आपका, उसमें हम लोग नीचे से टॉप कर रहे होते हैं, क्योंकि हमारे देश में मीडिया का हाल बुरा है, इसमें कोई शक नहीं है। तो आज हम लोग रामनाथ गोयनका के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। इनसे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जिसके कारण आप देखिए दुनिया भर में इनकी चर्चाएं आज भी होती हैं। और इसीलिए आप देखिए कि 2006 में रामनाथ गोयनका पुरस्कार भी शुरू किया गया था इन्हीं के नाम पर। इनकी आप देख सकते हैं, ये फोटो आपको सामने दिख ही रही है। आपको बता दूं कि रामनाथ गोयनका साहब, इनका जन्म होता है कब? 22 अप्रैल, कब? 22 अप्रैल 1904 को बिहार के दरभंगा में, बिहार के दरभंगा में। एक बार आप लोग बिहार को देख लीजिए, ये आपको बिहार दिख रहा है, इसकी राजधानी पटना है। बिहार में इनका जन्म होता है। और आप देखेंगे कि 1991 को, 5 अक्टूबर 1991 को इनकी मौत हो जाती है। इनकी मौत मुंबई में हो जाती है। ये आपको मुंबई भी महाराष्ट्र में दिख रहा होगा।
और आप देखेंगे कि उनके जाने के इतने साल बाद भी पत्रकारिता के क्षेत्र में आज भी उनका नाम पूरे सम्मान से लिया जाता है। और वो कहते हैं ना, आप लोग भी जानते हैं, मुझे लगता है कि इतिहास आप सभी लोग पढ़ते हैं और उसका आप लोगों में इतनी समझ रहती है मुझे लगता है, क्योंकि आपके पास एक दिमाग है और उसका उपयोग आप लोग करते हैं, बाकी लोगों का नहीं मुझे मालूम कि वो करते हैं या नहीं। क्योंकि आज आप लोग जो भी कर्म कर रहे हैं, हम जिस भी क्षेत्र में जमे हुए हैं, अगर उसका धर्म नहीं निभाते हैं, अपना कर्तव्य नहीं निभाते हैं, तो आज के जो भी घटनाएं घट रही इनका भी इतिहास लिखा जाएगा। और इतिहास में जब मूल्यांकन किया जाएगा उस समय हमारी घटनाओं को निष्पक्ष तरीके से देखा जाएगा। आपको एक घटना बताता हूं, आप लोग इतिहास पढ़े होंगे तो आपने देखा होगा रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आप सभी पढ़ते हैं और आप लोग सिंधिया घराने के बारे में भी पढ़ते हैं। आज आप लोग इतिहास की कोई स्पेशल बुक बुक उठा के देखिए, सभी लोग आप देखिए कि रानी लक्ष्मीबाई को राष्ट्रवादी मान रहे थे। समझ रहे हैं, आज हम लोग रानी लक्ष्मीबाई की पूजा करते हैं, हम लोग राष्ट्रवादी मानते हैं, हमें देश को, हमारे देश को आजादी दिलाई, हम लोग अभी भी बात करते हैं। लेकिन आप सोचिए कि सिंधिया को हम लोगों ने क्या शब्द दिया हुआ है इतिहास में, देशद्रोही, विश्वासघात, देश के साथ गद्दारी करने वाला। समझ रहे हैं आप लोग। उस समय आप देखिए भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, जिस समय आप देखिए वो इस तरह के आंदोलन कर रहे थे, अपनी घटनाएं एक तरह से अपनी उपस्थिति को आंदोलन में, राष्ट्रीय आजादी में वो जिस तरह से योगदान कर रहे थे, उस समय से आप सोचिए अंग्रेजों के लिए वो आतंकवादी कहे जा रहे थे, अंग्रेजों की नजरों में वो आतंकवादी थे, वो देशद्रोही थे। लेकिन आज आप देखिए हम लोग उनकी पूजा करते हैं, उन्हें सम्मान देते हैं, क्योंकि उन्होंने अच्छा काम किया था और भारत के लिए उन्होंने अच्छा काम किया था। तो यही घटनाएं रहती हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे इन्होंने 1936 में रामनाथ साहब indian express अखबार की शुरुआत करते हैं और इमरजेंसी के दौर में जिस तरह रामनाथ गोयनका ने सरकार के भारी दबाव के बावजूद सिर नहीं झुकाया और प्रेस की आजादी के लिए लड़ाई लगी, उसे भला कौन भूल सकता है। और इमरजेंसी के विरोध में ब्लैंक छोड़ा संपादकीय इन्होंने। कहते हैं कि गोयनका की जीवनी Ramnath Goenka a life in bland black and white, अगर आपके पास टाइम है तो इनकी जीवनी आप लोग पढ़ सकते हैं, या मीडिया से या पत्रकारिता के क्षेत्र से आप लोग जुड़े हैं तब भी आप लोग जरूर पढ़िएगा। इसमें अनन्या गोयनका ने बीबीसी को बताया कि किसी भी अखबार को चलाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है विज्ञापन। 1975 से 1977 तक लगी इमरजेंसी के वक्त indian express को दिए जाने वाले सारे विज्ञापन बंद कर दिए गए थे।
और अखबार छपने के समय को समय वो प्रिंटिंग प्रेस की बत्ती काट दिया करते थे। इस वजह से अखबार स, अखबार समय से लोगों के पास नहीं पहुंच पाता था। इसके बाद गोयनका पर अखबार का संपादक बदलने का दबाव ब-, बनाया जाने लगा। फिर भी उन्होंने सेंसरशिप लगवा दी, लेकिन गोयनका ने सरकार की बात नहीं मानी, बल्कि सेंसर के किए गए एडिटोरियल की जगह को खाली छोड़ दिया। अखबारी दुनिया में पहले कभी इस तरह का विरोध नहीं किया गया था। यानी कि मेरा कहने का मतलब है कि आप लोगों ने इमरजेंसी राष्ट्रीय आपात के काल के बारे में सुना होगा, इंदिरा गांधी के समय जो लगाई गई थी। उस समय आपने देखा होगा कि 1975 से 77 के बीच की बात कर रहा हूं। उस समय आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े लोगों को जेल में डाल दिया गया था, जो इंदिरा गांधी का विरोध कर रहे थे उन्हें जेल में डाल दिया गया था। और आज भी आप देखिए, कांग्रेस की सरकार रही हो या किसी और पार्टी की सरकार रही हो, बीजेपी की सरकार रही हो या राज्यों में किसी और पार्टी की सरकार रही हो, अगर पत्रकार उनके खिलाफ कुछ लिखता है तो उन्हें उठा के जेल में डाल दिया जाता है। तो इनके साथ भी उस समय राष्ट्रीय आपातकाल जब लगा था तो इस तरह की घटनाएं घट रही थी। आप सोचिए, बड़े-बड़े जो नेता थे उन्हें भी जेल में डाल दिया गया था, लेकिन इन्होंने सिर झुकाना स्वीकार नहीं किया, ये लिखते रहे। इन्होंने आप देखिए कि हर सब संभव कोशिश की कि गलत का विरोध किया जा सके। और इमरजेंसी के बाद जब पहली गैर सरकारी कांग्रेस सरकार बनती है और प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई बनते हैं, तो उन्होंने एक बार कहा कि हम राजनीतिज्ञों की तुलना में रामनाथ जी की इमरजेंसी की लड़ाई कहीं अधिक नाजुक और निर्णायक और महत्वपूर्ण थी। आपको बता दूं कि देखिए, राजनीति में कभी भी कोई भी कितना भी घमंड कर ले, अगर जनता से दूर होता है, जनता के मुद्दों से हटना हटने लगता है, जनता को अनदेखा करने लगता है, तो जनता भी उसे समय आने पर ठिकाने लगा देती है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण बताता हूं, इंदिरा गांधी को ले लीजिए। जब उन्नीस सौ उन्यासी में, 1977 में आपने देखा है कि चुनाव होते हैं, तो उन क्या होता है, इंदिरा गांधी अपनी सीट हार जाती है और कांग्रेस भी बुरी तरह से चुनाव हार जाती है। इंदिरा गांधी अपनी भी सीट नहीं बचा पाती हैं। फिर आपने देखा है कि वो आगे चल के उन्होंने माफी मांगी देश की जनता से सामने आके कि हमसे भूल हो गई थी, तो जनता ने फिर से उन्हें प्यार दिया। तो यही हमारे देश की जनता है। फिर आप देखेंगे नेहरू के कहने पर फिरोज को नौकरी दी थी, ये भी काफी चर्चा में उस समय आप देखिए, आज भी हम लोग इस बात पर बात करते रहते हैं। इस बात की लोगों को जानकारी कम है कि जवाहरलाल नेहरू के इशारे पर रामनाथ गोयनका ने उनके दामाद फिरोज गांधी को अपने अखबार में जनरल मैनेजर की नौकरी दी थी, मगर फिर इंदिरा गांधी ने टंगड़ी फंसा दी। और दरअसल इंदिरा और फिरोज के संबंध ठीक नहीं चल रहे थे। जब फिरोज को नौकरी देने की बात इंदिरा तक पहुंची तो एक दिन उन्होंने उस वक्त नेहरू के सचिव माथाई को बोलकर गोयनका को बुलवा लिया और साथ ही इशारों इशारों में उनसे कह दिया कि फिरोज को नौकरी पर ना रखा जाए। और हुआ भी यही, उन्होंने फिरोज की नियुक्ति का पत्र रद्द कर दिया। और कुछ दिन बाद जब गोयनका नेहरू से मिले तो उन्होंने उनसे बात तक नहीं की, पर गोयनका इंदिरा गांधी इंदिरा वाली बात नेहरू को नहीं बता पाए और नाराजगी मोल ले ली। तो इस तरह के थे गोयनका साहब। संजय गांधी की आप सभी जानते हैं कि इंदिरा गांधी के बेटे थे, इनकी मौत होती है और इंदिरा गांधी को ये चिट्ठी लिखते हैं रामनाथ गोयनका साहब। जब संजय गांधी की मौत हुई तो उन्होंने इंदिरा गांधी से टकराव की बातें भुलाकर उन्हें एक पत्र लिखा और अपने अखबार के पहले पन्ने पर, आप समझ रहे हैं, आप सोचिए कि आज के अगर किसी अखबार वाले की किसी से दुश्मनी है तो वो मुझे नहीं लगता है कि इस समय में कर पाएगा। बहुत बड़े दिल वाले कह सकते हैं आप लोग की थे रामनाथ गोयनका साहब। तो इन्होंने अपने अखबार के पहले पन्ने पर खुद एक संपादकीय भी लिखा और बाद में उन्होंने इंदिरा गांधी को फोन कर भी अपना शोक प्रकट किया। और रेणु शर्मा बताती हैं कि एक बार इंदिरा गांधी ने उन्हें रात्रि भोज पर बुलाया। मेरे पास ही प्रधानमंत्री निवास से फोन आया। उस समय इनके इंदिरा के साथ बहुत खराब संबंध चल रहे थे और इन्होंने जाकर कहा कि दादाजी आपके गर्लफ्रेंड का फोन आया हुआ है। यानी कि कहने का मतलब है कि रामनाथ गोयनका साहब से बोल रही हैं कौन, रेणु शर्मा, और आपको खाने पर बुलाया है। वो बोले तूने गलत सुना होता होगा, बात करो दोबारा, कहीं डंकन वाली वाले गोयनका को तो नहीं बुलाया। मैंने प्रधानमंत्री निवास फोन दोबारा पूछा तो गोयनका को बुलाने की बात कंफर्म हुई और ये बात सुनकर ही गोयनका बहुत खुश हो गए और मजाक में बोले लगता है दोबारा गर्लफ्रेंड बनने की कोशिश कर रही है। तो इस तरह के देखिए मजाक चलते रहते थे उस समय भी। और वो इंदिरा गांधी के यहाँ भोज पर गए और उन्होंने उन्हें खाने की मेज पर अपने बगल में बैठाया। वो सब चीजें परोसी जो गोयनका को पसंद थी। और एक बात और आपको बता देता हूं, उस समय देखिए आलोचना भी बड़े ने, बड़े बड़े नेता थे जो बड़े मन से सुनते थे। उनकी अगर गलती होती थी तो वो अपनी गलती को मानते भी थे। आज के नेताओं की आप छोड़ दीजिए, खुद की फोटो छपवाना बिल्कुल पसंद नहीं था गोयनका साहब को। जेपी यानी जयप्रकाश नारायण अमेरिका से गुर्दों का इलाज करवा कर लौटे तो बंबई हवाई अड्डे पर वो उतरे तो रामनाथ गोयनका उन्हें व्हीलचेयर पर बैठाकर लाउंज की तरफ ला रहे थे। प्रेस फोटोग्राफरों ने फोटो खींचनी शुरू कर दी और indian express के फोटोग्राफर ने भी गोयनका के साथ ही जेपी के स्वदेश लौटने लौटने फोटो खींची, छपी भी यही। और अब चर्चा होने लगी कि फोटोग्राफर की खैर नहीं। दरअसल गोयनका को उनकी फोटो अखबार में छापना कतई पसंद नहीं था। हालांकि उन्हें बता दिया गया था कि जो छपा है वही सबसे अच्छी फोटो थी और किसी एंगल से फोटो नहीं ली जा सकती थी। इस पर वो ना, ज़्यादा नाराज तो नहीं हुए, फिर भी उन्होंने कहा कि उनकी नाराजगी फोटोग्राफर और संपादक को बता दी जाए। और जेपी नारायण आप लोग जानते हैं, जयप्रकाश नारायण को, जेपी आंदोलन आप लोगों ने सुना होगा। इंदिरा गांधी को अगर हिलाने वाला कोई था तो जयप्रकाश नारायण ही थे। और आपको बता दूं कि जयप्रकाश नारायण से ही आपके जो मुख्यमंत्री जो नीतीश कुमार साहब हैं ये निकले, लालू प्रसाद हों, सुशील मोदी हों, इस तरह के तमाम नेता निकले उस आंदोलन से। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि खुद के खिलाफ ही की खबरों को फ्रंट पेज पर जगह दे, देते थे रामनाथ गोयनका साहब। जैसे उनके खिलाफ अगर कोई बात खबी छप रही है तो उसे सबसे पहले अपने ऊपर ही देते थे, फ्रंट फ्रंट पेज पर, पहले पेज पर। आप समझ रहे हैं, आज के समय में तो आप देखिए लोग अपनी गलतियों को, अपने खिलाफ लिखी बातों को दबाने में लग जाते हैं। इमरजेंसी के वक्त गोयनका लोकसभा के सदस्य थे और पीएम इंदिरा गांधी उन और उनकी सरकार गोयनका को चारों तरफ से घेरने में लगी थी। संसद पर में उन पर तो बाहर उनके अखबार पर हर तरह का दबाव बनाया जा रहा था। इसके बावजूद वो डटे रहे। चाहते तो अपने अखबार का इस्तेमाल करके अपने फायदे के लिए कर सकते थे, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। यहाँ तक कि उस समय एक्सप्रेस के संपादक के जरिए उन्होंने कहलवा रखा था कि उनके खिलाफ संसद में जो भी कहा या किया जाए उसे पहले पेज पर छापा जाए। उनके बचाव या उनकी मदद करने के लिए आई खबरों को अंदर के पन्नों पर छापा जा जा सकता है। एक्सप्रेस के संपादक उस समय मुलगांवकर थे, जो हिंदुस्तान टाइम टाइम्स के संपादक हो, होते हुए एक मुकदमे की खबर अपने ही अखबार में पहले पेज पर छाप चुके थे। सो उन्होंने इसकी बाखूबी पालन भी किया। आप समझ सकते हैं कि मुझे लगता है कि उस समय के लोगों के बारे में अलग ही बात होती थी। आप सोचिए कि उस समय अगर आज़ादी की बात कर लीजिए, योगदान गिने चुने लोगों का ही रहा है जिन जिन्हें हम लोग इतिहास में पढ़ते हैं। क्योंकि उस समय भी आप देखिए कि आज अगर किसी के साथ गलत घटनाएं हो रही हैं, या आप सोचिए कि किसी किसानों के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है या किसी भी समूह के साथ, और हम लोग चुप बैठे हुए हैं और जो बोलने वाले हैं आप देखिए इतिहास में उनका ही नाम आएगा, इसमें कोई दोहराई नहीं होनी चाहिए। हो सकता है कि आज हम सरकार का पक्षकार हों या सरकार के विपक्ष में हों, ये मायने नहीं रखता है। सत्य क्या है वही मायने रखता है। और एक कोई मैं प्रवचन नहीं दे रहा हूं, ये गलत फहमी मत पालिएगा। जितने कंजूस उतने ही दरिया दिल भी थे गोयनका साहब। गोयनका को फिजूल खर्ची बिल्कुल पसंद नहीं थी और गोयनका पर किताब लिखने वाली अनन्या गोयनका ने बीबीसी को बताया कि एक बार मुंबई के उनके पेंट हाउस में कई मेहमान मेहमान ठहरे हुए थे और इसलिए मुंबई के दौरे दौरे पर गए उनके दोस्त और जनसत्ता के संपादक प्रभात जोशी ने ठहरने के लिए ओबेरॉय होटल में एक कमरा ले लिया। जैसे ही गोयनका को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने प्रभाष जोशी से कहा कि वो होटल के तुरंत से तुरंत चेक आउट कर लें। उन्होंने अपने खुद के कमरे में एक फोल्डिंग पतंग, पलंग डलवाया और उस पर प्रभाष जोशी को सुलवाया। इस तरह बहुत ही दरिया दिल भी थे। और जब एक्सप्रेस की इमारत बन रही थी तो उन्होंने आदेश दिया कि रोज एक बोरी आलू खरीदा जाए और उसकी पूरी सब्जी बनवाकर मजदूरों के बच्चों को खिलाया जाए। तो ये कहानी है रामनाथ गोयनका साहब की। और इस तरह के लोगों के बारे में हम लोग तो बात करते ही रहेंगे। आपके मन में भी किसी का नाम है तो आप लोग भी बताइए, उनके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। तो ईमानदारी भी बहुत बड़ी होती है। वो कहते हैं ना कि झूठ, फरेब, धोखा कितना भी ताकतवर हो, लेकिन एक दिन आप देखिए सच के सामने घुटने टेक ही देता है। चलिए खैर, एक आप लोग एंजॉय करिए।